आज हम बात कर रहे हैं gtl infrastructure की। gtl infra को लेकर दो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जो टेलीकॉम सेक्टर से है और क्या इसका फायदा जीटीएल को मिल सकता है, इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। दूसरी तरफ क्या gtl infra में इस समय बड़ा निवेश करना चाहिए, क्या वाकई में स्टॉक काफ़ी अच्छा है या फिर फंडामेंटली बहुत ज़्यादा वीक है, तो क्या स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए, क्या gtl infra में थोड़ा बहुत निवेश करे या फिर इसमें से निकल जाए। तो यहाँ पे इस वीडियो में आपको वो सारी बातें देखने को मिलेगी, कंपनी कितनी मजबूत है और क्या आने वाले समय आपका इन्वेस्टमेंट कई गुना बढ़ सकता है या फिर इन्वेस्टमेंट डूबने की पूरी संभावना है। तो ये वीडियो आप पूरा देखिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आगे gtl infra का क्या भविष्य हो सकता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी किसी पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वैसे भी आपको बहुत ही लिमिटेड मात्रा में करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे फंडामेंटल बहुत ज़्यादा वीक होते हैं। लेकिन स्पेशली gtl infra की बात करें तो यहाँ पे बातें कुछ और भी है जिसको हम अच्छे से समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। इसके फंडामेंटल, इसके टेक्निकल एनालिसिस और इसकी लेटेस्ट अपडेट को देख के हम समझेंगे कि क्या इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले फ्राइडे के ट्रेडिंग को डिस्कस करेंगे। स्टॉक ओपन हुआ वन पॉइंट थ्री फाइव पर, लो बना वन पॉइंट टू फाइव का और क्लोजिंग है वन पॉइंट थ्री फाइव पर, यानी फाइव परसेंट के सर्किट के साथ में क्लोजिंग है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो एक ही सीमित दायरे में ट्रेड कर रहा है, आपको लोअर सर्किट भी दिखाई देगा और अपर सर्किट भी दिखाई देगा। कुल मिला के इस समय स्टॉक की बात करें तो ये एक पूरी तरह से सीमित दायरे में ही ट्रेड कर रहा है। आप ये देख सकते हैं पिछले एक महीने की इसकी परफॉर्मेंस, सत्ताईस जुलाई को ये वन पॉइंट थ्री फाइव के पास था जो आज की प्राइस है। उसके बाद आप देखेंगे तो ये एक तीस की लो बना चुका है और एक पैंतालीस की इसने हाई बनाई आठ अगस्त को। अब इसी के बीच में ये ट्रेड कर रहा है। पूरे महीने से अगर आप देखोगे तो एक रुपये तीस पैसे से लेके एक रुपये पैंतालीस पैसे के बीच में ही ये ट्रेड कर रहा है। अब आप कहोगे कि ये पंद्रह पैसे का खाली ऊपर नीचे अपडाउन क्यों होता है, तो ये इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे ऑपरेटर बहुत ज़्यादा सक्रिय है और वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं। अब वो पैसे कैसे कमा रहे हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे पंद्रह पैसे का मूवमेंट बहुत ज़्यादा हो जाता है बड़ा छोटे से स्टॉक में। अगर कोई दस लाख रुपया लगा रहा है तो आप देख सकते हो उसका प्रॉफिट कितना बड़ा होगा। वो इसीलिए यहाँ पे स्टॉक एक आपको एक सीमित दायरे में ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। अब आप अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है तो आगे आपको क्या करना चाहिए उसको हम अच्छे से समझेंगे आगे। एक बार इसके वॉल्यूम को देख लेते हैं तो एन एस ई में two crore fifty lakh fifty seven thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने one crore forty one lakh forty three thousand की डिलीवरी उठाएगी और डिलीवरी का percentage fifty six point four five percent है। तो ये आप देख सकते हो डिलीवरी बेस काम पचास प्रतिशत से ऊपर है, क्योंकि लोग यहाँ पे इंट्राडे कम करते हैं, क्योंकि इंट्राडे में इसमें फंसने की संभावना ज़्यादा होती है, क्योंकि कभी लोअर सर्किट भी लग जाता है। यहाँ पे सिर्फ लोग डिलीवरी बेस काम करते हैं और वो डिलीवरी बेस काम होता है चार पाँच दिन के लिए और उसी में वो अपना प्रॉफिट कमा लेते हैं। इसके वॉल्यूम को अगर हम एनालिस करें, पिछले एक महीने पहले इसका सिक्स करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले थ्री करोड़ का वॉल्यूम था, थर्सडे को भी थ्री करोड़ का वॉल्यूम था, फ्राइडे को फोर करोड़ का वॉल्यूम था। लगभग आप देख सकते हो एक जैसे वॉल्यूम में ही कामकाज हो रहा है और वही लोग लगातार इसमें पैसे कमा रहे हैं जो लगातार इसमें दो तीन दिन की डिलीवरी बेस काम ले रहे हैं। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो one point zero five fifty two week का लो है और two point five zero fifty two week का ये फिलहाल stock one point three five के आसपास है।
अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बी एस एन एल जो सबसे बड़ी सरकारी टेलीकॉम कंपनी है वो अपने टेन थाउजेंड टावर बेचने जा रही है। तो अब आप देखोगे एक तरफ तो फोर जी सर्विस कंपनी ला रही है, फाइव जी के लिए तैयारी कर रही है, फिर टावर क्यों बेच रहे हैं? तो सरकार चाहती है कि अब जो टावर का सारा जिम्मा है वो प्राइवेट कंपनियां ही संभालें। सरकार इसमें से मुक्त होना चाहती है, क्योंकि फ़िलहाल जो उनके पास जो स्टाफ है वो इस हिसाब से सही नहीं है, ट्रेन नहीं है कि वो टावर की देखभाल कर पाए। और वैसे भी आप समझ सकते हो दूसरी कंपनियों में टावर के लिए स्पेशली टावर कंपनियों को ही पूरा जिम्मा सौंपा हुआ है। तो ऐसे में ये इस बिजनेस से बाहर निकलना चाहते हैं और इसीलिए बी एस एन एल अपने टावर बेच के वो सारा का सारा जो बिजनेस है वो प्राइवेट प्लेयर के हाथों में देना चाहते हैं। तो ये आप समझ सकते हो इससे एक बड़ी रकम भी मिलने वाली है बी एस एन एल को, करीब फोर थाउजेंड करोड़ रुपीज़ की इनको रकम एक साथ में मिल सकती है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो अपॉर्चुनिटी निकल के आएगी जी टी एल के लिए। क्यों? क्योंकि जी टी एल के पास एक बड़ा नेटवर्क है, तो बी एस एन एल जब अपने टावर बेच देगा तो उसकी जो सर्विस है वो जी टी एल के माध्यम से ले सकते हैं। तो आने वाले समय जी टी एल के लिए बेनिफिट तो निकलेगा ही, और ये जो टावर बेचने के बाद आने वाले समय में और भी सर्विस की सुविधाएं बनने वाली है, क्योंकि फोर जी के लिए कंपनी आगे जा रही है। तो और भी कई क्षेत्र में जहाँ पे ऑलरेडी बी एस एन एल नहीं है वहाँ पर भी एक दफ़ा फोर जी सर्विस शुरू करेंगी तो उसका फ़ायदा भी जी टी एल को मिल सकता है, क्योंकि बहुत पुरानी कंपनी है टावर सेक्टर में। तो इसलिए आने वाले समय कुछ अपॉर्चुनिटी निकल के आ सकती है जी टी एल के लिए। यहाँ पे एक और बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। यहाँ पे हमारे अश्विनी वैष्णव जो टेलीकॉम मिनिस्टर है हमारे, उनकी तरफ से कहा गया है कि आने वाले समय के लिए हमने एक नया लॉ बना दिया, यानी सत्रह अगस्त से ये लागू हो चुका है, जिसमें अब पब्लिक प्रॉपर्टी के अलावा जो भी प्राइवेट प्रॉपर्टी है, चाहे बिल्डिंग हो, कोई भी मॉल हो, शॉपिंग मॉल या हॉस्पिटल, उसके ऊपर अगर कोई टावर लगवाते हैं तो उसके लिए अब अथॉरिटीज़ की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यानी जो बहुत सारा प्रोसेस था उसको ईजी कर दिया गया है। यानी अब जो है वो बहुत ही कम प्रोसेस में ये काम हो जाएगा। सिर्फ बिल्डिंग के कंडीशन देख के उसके ऊपर जल्दी से जल्दी इसको परमिशन दे दी जाएगी। पहले बहुत सारी अथॉरिटीज़ की परमिशन लेनी पड़ती थी, बाद में ही टावर लगा सकते हैं, लेकिन अब उसको आसान कर दिया, क्योंकि आने वाले समय फाइव जी के लिए बहुत सारे टावर की ज़रूरत है। इसके अलावा बहुत सारी और सुविधाएं इस्टेब्लिश करनी पड़ेगी। तो ऐसे में सरकार ने निर्णय लिया है कि कोई भी अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी में अगर टावर लगवाना चाहता है तो उसको जल्द से जल्द उसकी परमिशन मिल जाए। तो ये एक तरह से सरकार ने इसके लिए पॉजिटिव निर्णय ले लिए और आने वाले समय जल्द से जल्द टावर लगते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। तो टावर सेक्टर में अब तेज़ी आनी शुरू हो सकती है। लेकिन अगर हम बात करें gtl infra की, तो कंपनी काफ़ी वीक लग रही है फंड फाइनेंशियली और फंडामेंटली। अगर कंपनी के रेवेन्यू को हम देखें तो जून दो हज़ार इक्कीस में तीन सौ बासठ करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू था, सितंबर में रेवेन्यू तीन सौ चौंसठ करोड़ रुपीज़ का हुआ, दिसंबर में तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू, मार्च में तीन सौ छियासठ करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू और जून में तीन सौ साठ करोड़ रुपीज़ का रेवेन्यू। तो ये आप देख सकते हो कि रेवेन्यू थोड़ा थोड़ा करके कम हो रहा है। पिछले जून में जो था उससे भी कम दिखाई देगा और मार्च क्वार्टर से भी कम आपको रेवेन्यू दिखाई देगा इस क्वार्टर वन में।
बात अगर प्रॉफिट की करें तो कंपनी लगातार ऑलरेडी लॉस में है। जून दो हज़ार इक्कीस में इनको दो सौ सत्रह करोड़ रुपीज़ का लॉस था। सितंबर में लॉस थोड़ा सा कम होकर दो सौ सात करोड़ रुपये तक आ गया और दिसंबर में एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपये तक लॉस आ गया। तो कुछ होप जगी थी कि अब लॉस धीरे धीरे कंपनी का कम हो रहा है, हो सकता है आने वाले इसमें प्रॉफिट में आ जाए, लेकिन हो गया उलट। मार्च क्वार्टर में कंपनी को बहुत बड़ा लॉस हुआ करीब आठ सौ तिरेपन करोड़ रुपीज़ का, और इस जून क्वार्टर में लॉस फिर से थोड़ा कम हुआ, यानी दो सौ अस्सी करोड़ रुपीज़ का लॉस हुआ। तो ये आप देख सकते हो कि पिछले दो क्वार्टर से कंपनी बड़े लॉस में, और इसीलिए यहाँ पे थोड़ी चिंता तो बनती है। अब यहाँ पे कंपनी के लिए सबसे जो माइनस पॉइंट क्या है, तो आप देख सकते हो कि इनका जो लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो सबसे बड़ी बात हो। इसके अलावा कंपनी जो सेल्स ग्रोथ के आंकड़े हैं वो minus eight point five two percent है पिछले पाँच साल से, ये इसके लिए बहुत बड़ी निगेटिव बात है। इसके अलावा प्रमोटर होल्डिंग जो है वो three point three three percent है, जो बहुत ही कम है। इसके अलावा अगर आप देखें तो उनकी जो लाइबिलिटीज है वो one thousand four hundred eighty eight crore के जो काफ़ी समय से है, और प्रमोटर की जो शेयर है वो हंड्रेड परसेंट गिरवी रखे हुए। तो इस स्टॉक को आप देख के समझ सकते हो कि इसमें बहुत सारी निगेटिव बातें हैं और जिसके दम पे कह सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ रिस्क के साथ में ही इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। कंपनी की परफॉर्मेंस देखें तो एक रुपया नहीं लगाया जा सकता है। यहाँ पे पिछले दो तीन साल की इसकी परफॉर्मेंस देखें तो भी आपको वीकनेस दिखाई देगी। मार्च दो हज़ार इक्कीस में जहाँ पे इनका sale one thousand four hundred ten crore का था, इस बार सेल थोड़ा सा बढ़ा है, one thousand four hundred sixty one crore का इनको सेल मिला इस फाइनेंशियल ईयर। लेकिन अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो ज़बरदस्त गिरावट हुई है। मार्च दो हज़ार इक्कीस में इनका four hundred twenty seven crore का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो घट के two hundred eighty two crore तक आ गया है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट बहुत ही ज़बरदस्त गिरा है। इसके अलावा नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की भी बात करें तो कंपनी लगातार लॉस में। मार्च दो हज़ार इक्कीस में जहाँ पे इनका one thousand two hundred seventy one crore का लॉस था वो इस बार बढ़ के one thousand five hundred thirty seven crore तक पहुंच गया। तो कंपनी का लॉस भी बढ़ा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी घटा है। इससे समझ सकते हैं कि कंपनी बहुत ज़्यादा कमज़ोर इस लेवल पे, और इसीलिए यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट सिर्फ उतना ही करना चाहिए, डूब जाए तो गम ना हो, क्योंकि एक तरह से सिर्फ सरकार की योजनाओं के ऊपर ही ये कंपनी आश्रित है। फिलहाल कंपनी के फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। अगर हम पिछले दस साल से इसके सेल्स की बात करें तो टेन ईयर के हिसाब से तो टेन परसेंट पॉजिटिव आपको सेल दिखाई देगा, लेकिन फाइव ईयर के हिसाब से अभी भी नाइन परसेंट निगेटिव है। थ्री ईयर के हिसाब से भी वन परसेंट निगेटिव इसने सेल दिखाया, इस financial year two percent positive है। ओवरऑल सेल्स के आंकड़े इतने खास नहीं है। अब इनके कंपाउंडेड प्रॉफिट की बात करें तो फाइव ईयर के हिसाब से माइनस टू परसेंट है, लेकिन थ्री ईयर के हिसाब से फाइव परसेंट पॉजिटिव है और financial year four percent positive है। तो प्रॉफिट भी थोड़ा बहुत है कंपनी का, लेकिन उतना खास नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे देखें अगर हम stock price C A G R तो टेन ईयर के हिसाब से फिफ्टीन परसेंट निगेटिव है, फाइव ईयर के हिसाब से twenty eight percent negative, three year के हिसाब से जरूर थर्टी एट परसेंट पॉजिटिव है, लेकिन इस फाइनेंशियल ईयर फिर से थर्टी परसेंट निगेटिव है। ओवरऑल इसने कोई अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है पिछले दस साल के हिसाब से अगर आप देखें तो। रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे आपको दिखाई नहीं देगी। कुल मिला के आप देख सकते हो कि ये जो सेहत है कंपनी की काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है और लगातार वीक बनी हुई है। और ऐसे में ये जो पोजीशन है कंपनी की देख के यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट बिल्कुल करने की कोई सलाह नहीं दी जाएगी। मैं भी इन्हें आप मैंने आपको लगातार बोला हुआ है कि इसमें रिस्क के साथ निवेश करें, और वो इसलिए सिर्फ क्योंकि सरकार किसी कंपनी को डूबने देने वाली नहीं है। फिलहाल टेलीकॉम सेक्टर की कंपनियां, आपने वी आई का उदाहरण देखा होगा, वहाँ पर भी ऐसी ही कंडीशन है, कंपनी बहुत ज़्यादा लॉस में, फिर भी सरकार ने उसको बचाया, और इसीलिए यहाँ पे हो सकता है कि थोड़ा सा इसमें तेज़ी आने की संभावना बने। दूसरी बात, यहाँ पे ऑपरेटर सक्रिय है, ऑपरेटर के ऊपर ये पूरा स्टॉक चल रहा है। तो ऐसे में इसकी डायरेक्शन दोनों तरफ की बन सकती है। हो सकता है कि आने वाले समय में ये स्टॉक पूरी तरह से डूब जाए, यानी इसकी आने वाले समय की प्राइस हो सकता है पाँच पैसे दस पैसे भी हो जाए, या फिर स्टॉक एक तरफा दौड़ते हुए हंड्रेड को भी क्रॉस कर जाए। ये दोनों ही संभावना इसमें बनी हुई है और इसीलिए इसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ही लिमिटेड करना चाहिए। सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है कि जो इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो कह रहा है कि यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप देख सकते हो कि प्रमोटर की होल्डिंग बिल्कुल नहीं के बराबर है, three point three three percent की होल्डिंग है, यानी समझ लो प्रमोटर यहाँ से पूरी तरह से गायब है। एफ I की बात करें तो जहाँ पे उनकी होल्डिंग सितंबर तक one point nine zero percent थी, मार्च में उन्होंने घटा के इसको one point three eight percent कर लिया और इस बार तो मात्र एफ I की holding point one two percent है, यानी एफ I यहाँ से पूरी तरह से अपना माल बेच के निकल रहे हैं। डी I की बात करें तो आप देख सकते हो सितंबर दो हज़ार इक्कीस में उनकी fifty nine point seven two percent की होल्डिंग है, जो घटते हुए forty six point three three percent तक आ गई है। तो बड़े फंड हाउस भी इसमें से निकल रहे हैं। अब यहाँ पे होल्डिंग जो बढ़ रही है वो सिर्फ जनरल पब्लिक की है। जहाँ पे सितंबर दो हज़ार इक्कीस में thirty five point zero five percent की होल्डिंग थी, वो इस बार fifty point two two percent हो गई है। तो ये बात आप समझ सकते हो कि यहाँ पे जो सारे के सारे शेयर है फिलहाल जनरल पब्लिक के पास जा रहे हैं और ऐसे में रिस्क बहुत ज़्यादा हो चुकी है और ऐसे में आपको इसमें दाव नहीं लगाना चाहिए और लगाते हो तो बहुत ही लिमिटेड मात्रा में लगाए और भी सिर्फ एक लॉटरी का टिकट समझ के ही इसमें निवेश करें। ये क्लियरली बात समझ में आ रही है। कंपनी फंडामेंटली बहुत ज़्यादा वीक है, एफ I D I यहाँ से निकल रहे हैं और ऐसे में आपको इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बड़ा नहीं रखना चाहिए। और फिलहाल जो स्टॉक आपको एक ही दायरे में ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा और अगर आप भी शॉर्ट टर्म में इन्वेस्टमेंट करके प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो कमा सकते हैं। एक रुपये तीस पैसे के आसपास निवेश कीजिए और एक रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास बेच दीजिए। ये बार बार हो रहा है और इसमें आप थोड़े कम समय में अच्छा पैसा कमा सकते हैं। इसलिए फिलहाल इसका भविष्य आपको ये समझ लेना है कि इतना शानदार नहीं दिखाई दे रहा है। कम्युनिटी सेंटीमेंट फिर भी स्टॉक के साथ बना हुआ, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कि इंट्राडे में आप देख सकते हो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे पैसा कमा रहे हैं, वही निवेश भी करे और इसलिए बाई की कॉल निकल के आ रही है एटी परसेंट, सेल की कॉल है ट्वेंटी परसेंट। तो ये आपको ध्यान रखना है। एक बार इसके हम पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर गिरावट का दौर शुरू होता तो वन पॉइंट टू फाइव का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटेगा तो वन पॉइंट टू जीरो तक स्टॉक जाएगा और नीचे गया तो फिर वन पॉइंट फाइव जीरो तक जा सकता है। तो एक बात ध्यान रखें, अभी फिलहाल ये वन से नीचे जाने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी अच्छी खरीदारी शुरू हो जाती है ऑपरेटर के द्वारा। लेकिन पॉजिटिव माहौल बनेगा तो वन पॉइंट थ्री फाइव का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, जैसे कि ये इस पर क्लोजिंग दी है। अब इसके आगे जो second resistance one point four zero का है, इसको पार करते ही वन पॉइंट फोर फाइव की प्राइस है। तो ये आप देख सकते हो कि एक पैंतालीस फिलहाल इसकी ऊपर की प्राइस है। इस लेवल को तोड़ के यानी डेढ़ को तोड़ के ऊपर जाएगा तो फिर एक नई रेंज बन सकती है। फिलहाल तो एक सीमित दायरे में ट्रेड कर रहा है, तो ये आपको खास ध्यान रखना है और इसी हिसाब से आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना है। और अगर आपका बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है तो इसमें से प्लीज़ निकाल दे, लिमिटेड मात्रा में ही निवेश रखें, रिस्की स्टॉक बहुत ज़्यादा है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.